Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10th Hindi की वर्कशीट नंबर 59 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 59 को। आज की हमारी वर्कशीट भी काफ़ी आसान और मज़ेदार रहने वाली है। आज की वर्कशीट में हमें एक गद्यांश दिया गया है और ये गद्यांश दिया गया है हमारे हिंदी के पाठ माता के आंचल से। माता के आंचल जो पाठ है उसमें ग्रामीण परिवेश का वर्णन किया गया। माँ के प्यार, पिता के दुलार की बात की गई है, साथ ही साथ ग्रामीण संस्कृति है उसकी बात की गई है। तो चलिए पढ़ते हैं, समझते हैं इस पाठ को। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 59 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 59 है। हमारा विषय हिंदी है, जिसमें माता का आंचल पाठ पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे, जो हमारी कृति का भाग 2 से लिया गया है। आज के दिनांक 23 नवंबर 2020 है। हम पहले पाठ है उसका अध्ययन करेंगे। एक हमें गद्यांश दिया गया है और इस अंश के आधार पर कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे जिनको हमें हल करना है। इस पाठ के रचयिता है शिवपूजन सहाय। यह पाठ उनके द्वारा लिखा गया देहाती दुनिया उपन्यास से लिया गया। ये जो उपन्यास है ये भी विशेष है क्योंकि ये हिंदी भाषा का पहला आंचलिक उपन्यास माना जाता है जो 1926 में प्रकाशित हुआ था। पहले हम नाम को समझ लेते हैं कि देहाती दुनिया क्या होती है। देहात जो शब्द होता है उसका अर्थ होता है ग्रामीण, यानी कि हम जो ग्रामीण है इलाका है उसको देहात बोल देते हैं। आपने कई बार लफ्ज़ सुने होंगे, हिंदी में भी प्रयोग किए जाते हैं, उर्दू में भी प्रयोग किए जाते हैं, दिल्ली के आसपास के लोग हैं वो प्रयोग करते हैं। ओके, तो देहात का अर्थ है ग्रामीण, यानी कि ये जो देहाती दुनिया उसमें ग्रामीण परिवेश या संस्कृति की बात की गई है। और ये हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास है। अब ये आंचलिक क्या होता है? आंचलिक का अर्थ होता है एक अंचल। अब अंचल क्या है? यानी कि क्षेत्र, एक इलाका हो गया। ओके, जिसकी जो सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक या आर्थिक परिवेश है उसका चित्रण करना वो आंचलिक हो गया। जैसे मान लीजिए हमने पश्चिमी यूपी की बात की, पूर्वी यूपी की बात की, हमने बिहार की बात की, हमने कोई विशेष इलाका है उसका अगर चित्रण करें तो वहाँ का आंचलिक चित्रण होगा, क्योंकि वहाँ की संस्कृति है, वहाँ की आर्थिक गतिविधियाँ हैं, वहाँ की भाषा है, बोली है, सब कुछ अलग होगा, तो वो क्या होगा? आंचलिक। तो लेकिन यहाँ पर आंचलिक में हम कौन सा ले रहे हैं? सिर्फ ग्रामीण यानी देहाती दुनिया है उसका वर्णन किया गया। हिंदी साहित्य में स्मरण शिल्प में लिखा गया यह पहला उपन्यास माना जाता है। स्मरण क्या होता है? आपने पहले भी पढ़ा है, यानी कि यादाश्त के आधार पर, यानी कि स्मरण करना मतलब अपनी स्मृति या यादाश्त पर आधारित घटनाओं को लिखा जाना। जैसे आप जैसे बड़े होते हो या फिर अभी अगर आप अपने 5वीं क्लास के बारे में कुछ लिखने की कोशिश करोगे कैसा था, तो वो क्या होगी? वो स्मृति लेखन होगा। ओके, ये स्मरण शिल्प कला होगी आपकी।
तो इस पाठ में ग्रामीण अंचल और उसके चरित्रों का एक अनोखा चित्र प्रस्तुत किया गया पूरे पाठ में। यानी कि ग्रामीण अंचल की जो संस्कृति होती है वो बेहद अलग होती है। हमारी जो दिल्ली एनसीआर की संस्कृति की बात करें तो इसे बड़ी आरामदायक होती है, आपसी प्रेम की होती है और वहाँ पर लोगों का लगाव है वो ज़्यादा मजबूत होता है, दिखावा कम होता है। यहाँ पर जो इस पाठ में वर्णन किया गया है वो वर्णन किया गया है बालकों के, बच्चों के खेल के बारे में। जो बच्चे वहाँ पर जो कंप्यूटर या मोबाइल गेम है उससे अलग गेम होते हैं, अलग खेल होते हैं, उनमें लगे होते हैं, तो उन खेलों का वर्णन किया गया है। कौतूहल की बात की गई है जो अलग होती है ग्रामीण परिवेश में। माँ की ममता, पिता के दुलार, लोकगीत, इन सभी का इस पाठ में काफ़ी जीवंत वर्णन किया गया है। जीवंत का अर्थ होता है कि ऐसे लगेगा कि ये सब कुछ हमारे सामने घटित हो रहा है, तो ऐसा वर्णन, सजीव वर्णन किया गया है। इस पाठ में बाल मनोभावों की अभिव्यक्ति, यानी कि बच्चे हैं उनके मन के भाव कैसे होते हैं, उनको भी बड़े अच्छे तरीके से दिखाया गया है कि बच्चे होते हैं बड़े मासूम होते हैं, दिल के साफ होते हैं, वो शरारत जरूर करते हैं लेकिन कभी साजिश नहीं करते, कभी किसी से नफरत करना नहीं सीखते, उनमें सिर्फ मोहब्बत होती है, प्यार होता है। प्रस्तुत पाठ में एक बालक जिसे पिताजी प्यार से भोलानाथ कहते थे, उसका वास्तविक नाम था तारकेश्वरनाथ, ने अपनी बचपन की कुछ स्मरणों का उल्लेख करते हुए माता पिता और उनके स्नेह से सिंचित बचपन का वर्णन किया है। और ये वर्णन क्या है ये हम आगे की वर्कशीट में पढ़ने की और समझने की कोशिश करेंगे। तो आज हमारा यूं कह लीजिए कि इंट्रोडक्शन हुआ है इस चैप्टर का, माता के आंचल चैप्टर का। अब हम प्रश्नोत्तर की तरफ पढ़ते हैं। आज की इस वर्कशीट में जितना हमारा ये गद्यांश था, इस पाठ का अंश था, उतना ही आसान हमारे आज की इस वर्कशीट के प्रश्न दिए गए। पहला जो प्रश्न दिया गया, माता का आंचल पाठ कहाँ से लिया गया और उसकी क्या विशेषता है? तो माता का आंचल पाठ है वो देहाती दुनिया उपन्यास से लिया गया। और देहाती दुनिया की विशेषता क्या है कि देहाती दुनिया को हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास माना जाता है, जो 1926 में प्रकाशित हुआ था। दूसरा जो प्रश्न है, देहात शब्द से आप क्या समझते हो? तो देहात शब्द का अर्थ है ग्रामीण और इसका विलोम होगा नगरीय या शहरी। तीसरा जो प्रश्न दिया गया कि आंचलिक शब्द से क्या अभिप्राय है, आंचलिक शब्द का क्या अर्थ है? आंचलिक शब्द का अर्थ है किसी क्षेत्र विशेष के सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, आर्थिक प्रवेश का वर्णन करना, यानी कि वो आंचलिक हो गया। हम किसी एक इलाके का वर्णन करें तो वो उस आंचल का वर्णन है। ओके, उसके बाद फोर्थ जो हमारा प्रश्न दिया गया कि इस पाठ में किन किन बातों का सजीव रोचक चित्रण किया गया है। तो अभी तक हमने समझा है कि इस पाठ में बच्चों के खेल, उनके कौतूहल, उनके प्रश्न, माँ की ममता, पिता का दुलार और लोकगीत इत्यादि का सजीव रोचक वर्णन किया गया है। पांचवा जो प्रश्न दिया गया कि अपने परिवार या आसपास के किसी छोटे बच्चे की दैनिक गतिविधियों को ध्यान से देखिए।
और उनकी कुछ प्रमुख क्रियाकलाप या दिनचर्या को आप लिख सकते हो, उनके बारे में कुछ लिख सकते हो। तो वैसे तो छोटे बच्चे हैं, उनका पूरा ध्यान खेलकूद पर होता है, सारा दिन खेलकूद में ही लगे होते हैं। बच्चे शरारती होते हैं लेकिन साजिशें नहीं करते हैं, शरारत करते हैं वो, और वो भी किसी इंटेंशन यानी कि सोच समझ के नहीं करते हैं। छोटे बच्चे मन के साफ होते हैं, जो भी उनसे प्यार करता है वे उन्हीं से लगाव रखते हैं। तो आप ये लिख सकते हो। इसके अलावा और भी आप गतिविधि लिख सकते हो। गतिविधि का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि हमें उनका टाइम टेबल लिखना है, हमें लिखना है कि क्या क्या करते हैं, कैसे करते हैं। कोई एक घटना है उसका भी वर्णन करना चाहो तो आप कर सकते हो। तो आज की इस वर्कशीट में बस इतना ही। आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए। इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हाँ, आपके क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। साथ ही साथ जो इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक भी दिया गया, आप वहाँ पर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हो। Thank you, bye bye, have a nice day.